श्रीगंगानगर शहर में बहुचर्चित हिस्ट्रीशीटर jordan हत्याकांड को लेकर जवाहरनगर पुलिस ने आधा दर्जन आरोपियों का अदालत में आज चालान पेश कर दिया। इस मुकदमे में अभी sampat nehra की गिरफ्तारी गंगानगर में नहीं हुई है और ankit bhadu पुलिस की गिरफ्त से अब भी बाहर है। एक बाल अपचारी का चालान बाल न्यायालय में पेश किया गया है। जवाहरनगर पुलिस थाना प्रभारी प्रशांत कौशिक ने बताया कि बीती 22 मई को मीरा चौक से चहल चौक मार्ग पर स्थित एक जिम में कसरत करते वक्त विनोद श्योराण उर्फ jordan पर अंधाधुंध फायरिंग करके उसकी हत्या कर दी गई थी। इस हत्याकांड में पुलिस ने गिरफ्तारी के बाद 6 आरोपियों के खिलाफ अदालत में चालान पेश कर दिया है। थाना प्रभारी ने बताया कि एक बाल अपचारी के अलावा हिमांशु खीचड़ उर्फ kaka pistoli, vikramjeet singh, bhagu उर्फ laahoriya, गोलूराम, sonu उर्फ rajesh arora सहित 6 जनों के खिलाफ चालान पेश किया गया है। थाना प्रभारी ने बताया कि इस मुकदमे में अभी इनामी अपराधी sampat nehra व ankit bhadu की गिरफ्तारी नहीं हुई है। हालांकि sampat nehra पकड़ा जा चुका है, लेकिन वह अब भी राजगढ़ पुलिस थाना में दर्ज हत्या के मुकदमे में चूरू में बंद है। ankit bhadu अभी तक फरार चल रहा है। जवाहरनगर पुलिस व एसओजी ने jordan उर्फ विनोद श्योराण की रैकी करने के आरोप में पुरानी आबादी के एक बाल अपचारी को निरुद्ध कर लिया था। इसके बाद अन्य आरोपी गिरफ्तार हुए।